नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Panyal Study और आज हम डिस्कस करने वाले हैं स्टेनो टाइपिस्ट का पेपर। तो हम इसका जीके पोर्शन ही डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं जीके में हमारे पास कौन-कौन से क्वेश्चन है। पहला है, मानव द्वारा उपयोग में हुई पहली धातु थी। तो मानव द्वारा यूज़ की हुई पहली धातु कौन सी थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी तांबा। नेक्स्ट है, भारत पर आक्रमण करने वाले पहले लोग कौन थे? तो इंडिया पर पहले आक्रमण करने वाले लोग कौन थे? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी आर्य। नेक्स्ट है, गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। तो गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? इसका राइट आंसर है लुम्बिनी में। ये इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र किसने लिखा था? जो अर्थशास्त्र है वो किसने लिखा था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कौटिल्य ने। नेक्स्ट है, गुप्त वंश किसके लिए प्रसिद्ध था? तो गुप्त वंश किसके लिए प्रसिद्ध था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कला और स्थापत्य के लिए। नेक्स्ट है, किस शासक को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी? तो किस शासक को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसको दूसरा अलेक्जेंडर कहा जाता है? तो किसे दूसरा अलेक्जेंडर कहा जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी अलाउद्दीन खिलजी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृष्ण देव राय किसके समकालीन थे? तो वो किसके समकालीन थे? इसका राइट आंसर है option C Babur. Next question है, अकबर उसकी धार्मिक चर्चा कहाँ करता था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी इबादत खाना। ये इसकी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे शक्तिशाली पेशवा थे। तो सबसे शक्तिशाली पेशवा कौन थे? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बाजीराव फर्स्ट। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत में पहली ट्रेन कब शुरू हुई थी? तो पहली ट्रेन इंडिया में कब शुरू हुई थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए 1853 में। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री भारत में स्थापित की थी। तो वो कहाँ की थी पहली फैक्ट्री अंग्रेजों ने अपनी स्थापित? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सूरत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होम रूल लीग किसने शुरू की थी? तो जो होम रूल लीग है वो किसने शुरू की थी? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी बीजी तिलक ने। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1784 का पीट्स इंडिया अधिनियम था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, रेगुलेटिंग एक्ट, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला कलेक्टर के पद का सृजन कब किया गया था? तो इसका सृजन कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 1772 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान को तैयार किया गया था, तो किसके द्वारा तैयार किया गया था? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ई, संविधान सभा के द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, अर्ध संघीय संविधान, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, हमारे संविधान में आर्थिक योजना किसमें है? तो आर्थिक योजना हमारे संविधान में किसमें है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, समवर्ती सूची में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी याचिका निजी स्वतंत्रता का बचाव है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, बंदी प्रत्यक्षीकरण, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में समान सिविल कोड बताया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 44, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला कानूनी अधिकारी कौन है? तो देश का पहला कानूनी अधिकारी कौन है? इसका राइट आंसर है option B, attorney general. Next है, लोकसभा में राज्य में से कुल कितने सदस्य हैं? तो इसका राइट आंसर है 530, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? तो मुख्यमंत्री है वो किसके द्वारा नियुक्त किए जाते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, राज्यपाल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उच्च न्यायालय के पास है, तो भारत के उच्च न्यायालय के पास है उपरोक्त सभी, मूल अधिकारिता, परामर्शी अधिकारिता और अपीली अधिकारिता, ये सभी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन किससे संबंधित है? तो तिहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन है वो पंचायती राज से संबंधित है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति को कितने प्रकार के आपातकालीन अधिकार है? तो भारत के राष्ट्रपति को कितने प्रकार के आपातकालीन अधिकार है? तो उसके पास है दो प्रकार के, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूपीएससी के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे बड़ा ग्रह है? जो इनमें से सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? इसका राइट आंसर है बृहस्पति। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, समुद्र में अंतरीय को कहते हैं। तो समुद्र में अंतरीय को क्या कहते हैं? ऑप्शन सी प्रायद्वीप कहते हैं। इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, घास के मैदान कहाँ पंपास कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं ऑप्शन ए दक्षिण अमेरिका में। ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वर्षा और हिम के मिश्रण के वृष्टिपात के स्वरूप को कह, कहते हैं। तो क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हिमी वर्षा। नेक्स्ट है, पृथ्वी सम्मेलन किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो इसका right answer option D U N C E D के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरगासो समुद्र किस महासागर में स्थित है? जो सरगासो समुद्र है वो कौन से महाद्वीप महासागर में स्थित है? तो इसका right answer option A Atlantic महासागर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण सूडान की राजधानी है। तो दक्षिण सूडान की राजधानी है जुबा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य भारत का संरक्षित राज्य है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सिक्किम। सिक्किम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो कौन सा देश है जिसके साथ इंडिया की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी बांग्लादेश। बांग्लादेश इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, गॉडविन ऑस्टिन क्या है? तो गॉडविन ऑस्टिन वो क्या है? इसका राइट आंसर है यह एक चोटी है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी को वृद्ध गंगा भी कहा जाता है? तो कौन सी नदी है जो वृद्ध गंगा के नाम से भी जानी जाती है? तो इसका right answer option C Godavari. Next है, भारत की जलवायु है, तो भारत की जलवायु कैसी है? इसका राइट आंसर है मॉनसूनी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पेट्रोलॉजी किसका अध्ययन है? तो पेट्रोलॉजी वो किसका अध्ययन है? इसका राइट आंसर है शेल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, साइलेंट वैली कहाँ स्थित है? तो साइलेंट वैली कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए केरला में। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद विकसित हुआ पहला बंदरगाह था, तो वो कौन सा बंदरगाह था जो स्वतंत्रता के बाद विकसित हुआ था? इसका right answer option D Kandla.
नेक्स्ट क्वेश्चन है एचपीजी पाइपलाइन क्या परिवहन करती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी प्राकृतिक वायु, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, सिंहभूम किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सिंहभूम किसके लिए प्रसिद्ध है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी लोहा, लोहे के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, सबसे कम लिंग अनुपात वाला भारतीय राज्य है, तो सबसे कम लिंग अनुपात वाला भारतीय राज्य कौन सा है? इसका राइट आंसर है option A Haryana. Next question है, हायर और फायर किसकी नीति है? हायर फायर किसकी नीति है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए पूंजीवाद की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांग निर्माण करने में किसकी आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी आय की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियत लागत को जाना जाता है और नियत लागत को किस क्या जाना जाता है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ऊपरी लागत के नाम से भी जाना जाता है नियत लागत को। नेक्स्ट है, द्रुत स्फीति को यह भी कहते हैं, द्रुत स्फीति को और क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी अति स्फीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था में पूंजी निर्माण आधारित है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कुल बचत, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औद्योगिक ऋण के लिए, ऋणों के लिए शीर्ष बैंक निम्न में से कौन सा है? तो वो है आईडीबीआई, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो RBI reserve bank of India का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी मुंबई। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा प्रत्यक्ष कर है? तो प्रत्यक्ष कर कौन सा है? संपत्ति का कर, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, बांस किसका प्रकार है? तो बांस एक घास है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पोलियो का कारक जीव कौन सा है? तो पोलियो होता है विषाणु के कारण, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, रेजिन किसका उत्पाद है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी शंकुधारी वृक्ष, इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, वर्मी कंपोस्टिंग किसके द्वारा होता है? तो ये होता है कृमि के द्वारा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, स्कर्वी किसकी कमी के द्वारा होता है? स्कर्वी होता है विटामिन सी की कमी से, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पीतरस कहाँ से स्रावित होता है? तो पीतरस होता है यकृत से स्रावित, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, एक्स किरणों की खोज किसने की? तो इसका राइट आंसर है रोंटजेन ने, ऑप्शन ई इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, शेविंग दर्पण है, तो शेविंग दर्पण कैसा दर्पण है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अवतल दर्पण। नेक्स्ट है, ध्वनि किसमें सबसे तेज गति करती है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए स्टील। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व है? तो इसका राइट आंसर है option B uranium. Next question है, विनेगर का रासायनिक नाम है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए एस्टिक एसिड, ये इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, फ्यूज वायर किन मिश्र धातु से बनता है? तो ये बनता है टीन और लेड, ऑप्शन ई इसका राइट आंसर है। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.